स्वास्थ्य सिद्धि योग और रवि पुष्य योग में आई अजा एकादशी। गौ माता को खिला देना यह एक चीज, मिट जाएगी बरसों पुरानी गरीबी, बैंक बैलेंस बढ़ता चला जाएगा, मिलेगी सभी कष्टों और संकटों से मुक्ति। दोस्तों, भाद्रपद मास की कृष्ण पक्ष की एकादशी को अजा एकादशी कहते हैं। यह दिन भगवान श्री हरि विष्णु maa laxmi को समर्पित होता है। इस दिन भगवान लक्ष्मी नारायण का पूजन करने और व्रत करने से सभी पापों से मुक्ति मिलती है और समस्त मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं। अजा एकादशी का व्रत इस बार 10 सितंबर दिन रविवार को रखा जाएगा। इस दिन भगवान श्री हरि विष्णु का पूजन करने से भगवान विष्णु का दिव्य आशीर्वाद मिलता है और भक्तों पर सुख समृद्धि की बरसात होती है। अजा एकादशी व्रत पारण करने का शुभ मुहूर्त है 11 सितंबर की सुबह छह बजकर चार मिनट से सुबह आठ बजकर तैंतीस मिनट तक। दोस्तों, इस बार अजा एकादशी पर स्वास्थ्य सिद्धि योग और रवि पुष्य योग बनने से यह और खास हो गई है। इन शुभ योग में किए गए शुभ कार्य व्रत पूजन का 10 गुना अधिक पुण्य फल प्राप्त होता है। अजा एकादशी पर बन रहे इन अद्भुत संयोग में गौ माता को यह एक चीज खिलाने मात्र से ही 7 पुश्तों तक धन बरसता रहेगा। घर में कभी भी धन की कमी नहीं होगी। सुख सौभाग्य में भी वृद्धि होगी। दुर्भाग्य सौभाग्य में बदल जाएगा। किस्मत साथ देने लगेगी, जिससे कार्यों में आ रही रुकावट दूर होंगी और भगवान लक्ष्मी नारायण के साथ गौ माता की कृपा से बिगड़े हुए कार्य भी जल्द बनने लग जाएंगे। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कर अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर दबाएं। दोस्तों, अगर आपके करियर में तरक्की नहीं हो रही है, ऑफिस या कार्य स्थल पर मेहनत के बाद भी शुभ परिणाम प्राप्त नहीं हो रहे हैं, व्यापार बहुत मेहनत से करते हैं लेकिन व्यापार में अच्छी कमाई नहीं हो पा रही है, व्यापार अच्छा नहीं चल रहा, तरक्की नहीं हो पा रही, इन समस्याओं से छुटकारा पाने के लिए आप एकादशी के दिन एक एकाक्षी नारियल लाएं। एकाक्षी नारियल अगर ना मिले तो आप सादा सूखा जटा वाला नारियल ले सकते हैं और इसे पीले रंग के कपड़े में बांधकर भगवान विष्णु maa laxmi के चरणों में अर्पित करें। भगवान जी के सामने धूप दीप जलाकर पूजन करें। फिर इस नारियल को आप अपने व्यापार स्थल, कार्य स्थल पर सुरक्षित और साफ स्थान पर रख दें। ऐसा करने से भगवान लक्ष्मी नारायण की कृपा से दिन दूनी रात चौगुनी उन्नति होने लगेगी।
दोस्तों, एकादशी तिथि भगवान लक्ष्मी नारायण को समर्पित है, लेकिन इस बार एकादशी रविवार के दिन है, इसलिए इस दिन भगवान विष्णु maa laxmi जी के साथ ही सूर्य देव का भी विशेष रूप से पूजन किया जाएगा।
एकादशी के दिन सुबह उठकर स्नान कर स्वच्छ वस्त्र धारण करें। आज के दिन लाल, केसरिया या पीले रंग के वस्त्र पहनना अधिक शुभ रहेगा, क्योंकि लाल केसरिया वस्त्र भगवान सूर्य maa laxmi जी को अति प्रिय है और पीला रंग भगवान विष्णु का प्रिय रंग है। आज के दिन भूल कर भी काले या नीले रंग के वस्त्र ना पहने, खासकर सफेद रंग के वस्त्र भी नहीं पहनने चाहिए। इन कलर को हिंदू धर्म में अशुभ माना गया है। शुभ रंग के वस्त्र पहनने के पश्चात एक तांबे का लोटा लें, उसमें शुद्ध जल भरें और इसमें आप थोड़ा सा गुड़ डालें, दो लाल पुष्प और एक चुटकी कुमकुम डालकर भगवान सूर्य को अर्घ्य दें। भगवान सूर्य को जल चढ़ाएं। जल चढ़ाते समय ओम सूर्याय नमः मंत्र का जाप करें। इस तरह भगवान सूर्य का पूजन करने के बाद अब आप भगवान लक्ष्मी नारायण का पूजन करें। अगर आपके मंदिर में भगवान जी की प्रतिमा है तो पहले प्रतिमाओं को स्नान कराएं, उसके पश्चात ही पूजन करें। दोस्तों, आज के दिन दक्षिणावर्ती शंख से भगवान विष्णु का अभिषेक करना चाहिए। धर्मशास्त्रों के अनुसार जो मनुष्य एकादशी के दिन दक्षिणावर्ती शंख से भगवान विष्णु लड्डू गोपाल का अभिषेक करते हैं, उनके जन्मों जन्मों के पाप दूर हो जाते हैं और उनके घर में कभी भी अन्न धन की कमी नहीं रहती। maa laxmi भगवान विष्णु के साथ घर में वास करती हैं और घर में सुख समृद्धि बनी रहती है। इसलिए एकादशी के दिन दक्षिणावर्ती शंख से भगवान विष्णु का अभिषेक अवश्य ही करना चाहिए। लड्डू गोपाल जी को स्नान करा स्वच्छ वस्त्र पहनाएं। आज के दिन भगवान जी को भी पीले रंग के वस्त्र पहनाकर ही पूजन करें। इसके बाद भगवान जी के सामने एक शुद्ध घी का दिया जलाएं और एक सुगंधित धूपबत्ती जलाएं। फिर भगवान श्री गणेश का पूजन करने के पश्चात भगवान लक्ष्मी नारायण का पूजन करें। भगवान विष्णु maa laxmi जी को हल्दी कुमकुम से तिलक करें। इसके पश्चात आप आज के दिन भगवान विष्णु जी को किसी भी फल मिष्ठान का भोग लगा सकते हैं, लेकिन फल मिष्ठान के साथ आपको आज के दिन भगवान लक्ष्मी नारायण को गुड़ का भोग अवश्य ही लगाना चाहिए। धर्मशास्त्रों में गुड़ को बहुत ही पवित्र बताया गया है। गुड़ भगवान विष्णु maa laxmi जी के साथ ही सूर्य देव को भी अत्यधिक प्रिय है। आज के दिन भगवान लक्ष्मी नारायण को गुड़ का भोग लगाकर पूजन करने से भगवान अति शीघ्र ही प्रसन्न हो जाते हैं। ध्यान रखें, गुड़ के साथ एक tulsi पत्र भी भगवान विष्णु maa laxmi को अवश्य ही अर्पित करें। शास्त्रों में बताया गया है, tulsi पत्र के बिना भगवान भोग को स्वीकार नहीं करते। भोग लगाने के पश्चात भोग को स्वीकार करने की प्रार्थना करें।
इसके बाद आप भगवान विष्णु जी का पूजन करें। भगवान विष्णु जी के द्वादश मंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय का 108 बार जाप करें। इस तरह पूजन करने के पश्चात दोस्तों आपके जो भी कष्ट हैं, जो भी समस्या है, वह भगवान जी के सामने कहें और समस्या को दूर करने की प्रार्थना करें। आज के दिन जाने अनजाने में की गई सभी गलतियों की क्षमा अवश्य ही मांगें। मान्यता के अनुसार आज के दिन क्षमा मांगने से भगवान विष्णु अवश्य ही माफ कर देते हैं और सभी पापों का भी नाश कर देते हैं। इस तरह पूजन करने के पश्चात अपने मस्तक पर भी हल्दी कुमकुम से तिलक करें। अब भगवान जी को आपने जिस गुड़ का भोग लगाया है, इस गुड़ को ले जाकर आप गौ माता को खिला दें। हिंदू धर्म में गाय को माता का दर्जा दिया गया है। शास्त्रों के अनुसार गौ माता में 33 कोटि देवी देवताओं का वास होता है। maa laxmi का वास भी गौ माता में माना जाता है। कहते हैं गौ माता को भोजन कराने से देवी देवता भोग को स्वीकार करते हैं। भगवान जी को अर्पित किया हुआ भोग जब आप गौ माता को खिलाएंगे तो इसका मतलब है कि भगवान जी ने उस भोग को स्वीकार कर लिया है। आज के दिन गौ माता को इस तरह गुड़ खिलाने से भगवान विष्णु maa laxmi जी की कृपा से घर में सुख समृद्धि आती है, दुख दरिद्रता हमेशा के लिए दूर हो जाते हैं। रविवारी एकादशी के दिन सच्चे मन से भगवान सूर्य का पूजन कर इस तरह गौ माता को गुड़ खिलाने से भगवान सूर्य भी अति शीघ्र ही प्रसन्न हो जाते हैं। कुंडली में सूर्यदेव की स्थिति मजबूत होती है और तरक्की के रास्ते खुल जाते हैं। सूर्यदेव की कृपा से भक्तों को बुद्धि, बल, विद्या, तेज और वैभव की प्राप्ति होती है। जो लोग नौकरी की तलाश कर रहे हैं, जिन्हें कार्यों में सफलता नहीं मिल पा रही है, जो मेहनत तो बहुत करते हैं लेकिन किस्मत साथ नहीं दे पा रही है, उन्हें इस तरह गौ माता को गुड़ अवश्य ही खिलाना चाहिए। इस तरह गौ माता को गुड़ खिलाने मात्र से ही भगवान विष्णु maa laxmi जी के साथ ही सूर्यदेव की कृपा प्राप्त होती है। सूर्यदेव की कृपा से ही सरकारी क्षेत्र में, नौकरी के क्षेत्र में सफलता मिलती है। सूर्यदेव की कृपा से ही उच्च पद और मान सम्मान प्राप्त होता है। किस्मत चमक जाती है, भाग्य का साथ मिलता है, जिससे मेहनत का पूर्ण फल प्राप्त होता है। अगर आपका कोई कार्य लंबे समय से अटका हुआ है और वह कार्य पूरा नहीं हो पा रहा है, तो आप इस गुड़ को एक रोटी में रखकर गौ माता को खिलाएं। रोटी में और गुड़ खिलाने से पहले आप गौ माता से प्रार्थना करें। आपका जो भी कार्य है उसे बोलकर उसे पूर्ण करने की गौ माता से प्रार्थना करें। फिर गुड़ और रोटी गौ माता को खिला दें। ऐसा करने से आप देखेंगे आपका अटका हुआ कार्य, बिगड़ा हुआ कार्य जल्द ही बन जाएगा।
जिन महिलाओं को पीरियड है वह इस तरह पूजन कर गौ माता को गुड़ नहीं खिला सकती, तो उन्हें आज के दिन गुड़ का दान करना चाहिए। मान्यता है आज के दिन जरूरतमंद या असहाय व्यक्ति की मदद करने से भी सूर्यदेव के साथ ही भगवान विष्णु maa laxmi जी प्रसन्न हो जाते हैं और जीवन में तमाम तरह की खुशियां मिलती हैं। दोस्तों, रविवारी एकादशी के इस शुभ संयोग पर इस आसान से उपाय को कर इससे लाभ अवश्य ही प्राप्त करें। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक कर अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें और यूज़फुल वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी जरूर दबाएं। Thanks for watching. Radhe Radhe.